Namaskar Dosto, electrical technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, ये जो हमारा मोटर है, इसी मोटर को हमें यदि reverse डायरेक्शन में और फिर forward डायरेक्शन में चलाना हो तो कैसे करेंगे? तो इसके लिए हमें दो कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, एक forward contactor और दूसरा reverse contactor. ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब जो हमारा मोटर है उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर हम एक overload relay का उपयोग करेंगे। जो हमारा मेन इनकमिंग पावर सप्लाई होगा उसको हम एमसीबी के साथ कनेक्ट करेंगे। ठीक है, और एमसीबी के बाद में हम कॉन्टेक्टर को और फिर मोटर को पावर सप्लाई देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे यदि हमें reverse forward का power wiring करना है तो हमें दो कॉन्टेक्टर और एक overload relay और एक एमसीबी का उपयोग करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि ये जो पहला टर्मिनल है इस पर हम आर फेस को कनेक्ट कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद वाई फेस को यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे और बी फेस को यहाँ पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, आप देखिए हमारा जो एमसीबी था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गया। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा एमसीबी है, एमसीबी के ऊपर वाले टर्मिनल यानी कि ये वाला टर्मिनल, उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो forward contactor है उसके पावर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों, हमारा जो कॉन्टेक्टर होता है उसमें दो प्रकार के कॉन्टैक्ट होते हैं, एक तो पावर कॉन्टैक्ट और दूसरा ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट। ठीक है, तो यहाँ पे L one, L two, L three दिख रहा है और T one, T two, T three. ठीक है, तो ये जो हमारा L one, L two, L three है और टी वन, टी टू और टी थ्री है, ये हमारे पावर contactor होते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं एन ओ एन सी लिखा हुआ है, तो ये हमारे ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होंगे। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे ए वन और ए टू लिखा है, ये हमारा कॉन्टेक्टर के कोयल के सप्लाई होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों हमें power wiring करना है, तो power wiring के लिए हम पावर टर्मिनल का इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा एमसीबी है इसके आउटगोइंग टर्मिनल यानी कि सेकंड वाला टर्मिनल जो है वो येलो फेस का है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ये वाई फेस का है, तो ये सेम टू सेम यहाँ पर हम करेंगे, यहाँ से एक वाई फेस का वायर कनेक्ट कर देंगे और ले जाके सेकंड वायर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो तीसरा नंबर का टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा जो forward contactor था उसको इनकमिंग पावर सप्लाई दे दिए। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा forward contactor है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से हम वायर को ले जाके overload relay में कनेक्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पे जो फेज सीक्वेंस आई है उसी को सेम टू सेम लेके आगे जाना है। ठीक है दोस्तों, अब जो हमारा forward contactor है उसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हम overload relay के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, उसके बाद ये जो सेकंड टर्मिनल है उसमें भी एक वायर को कनेक्ट करके overload relay के साथ कनेक्ट कर देंगे। इसी प्रकार से थर्ड वाले टर्मिनल को भी कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब हमें क्या करना है कि हमारा जो overload relay है उस टर्मिनल से हमें मोटर को पावर सप्लाई देना है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ये वाले टर्मिनल से आर फेस का वायर कनेक्ट करके मोटर के साथ कनेक्ट कर देंगे। ठीक है, अब जो सेकंड टर्मिनल है उस टर्मिनल से एक वायर कनेक्ट करके मोटर को वाई फेस का सप्लाई दे देंगे। ठीक है, और जो ये तीसरा टर्मिनल है इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके मोटर को हम बी फेस का सप्लाई दे देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि हमारा जो फेस सीक्वेंस है वो सेम टू सेम है। दोस्तों यदि हमें केवल forward डायरेक्शन में मोटर को चलाना है तो हम केवल ये वाला वायरिंग करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो हमारा मोटर था उसको reverse डायरेक्शन में चलाने के लिए हम यहाँ पर एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, अब जो हमारा reverse contactor है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे पावर सप्लाई ले जाके कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे हम फेज सीक्वेंस को सेम रखेंगे, ठीक है। आर फेस को ले जाके तीसरे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, वाई फेस को दूसरे वाले टर्मिनल पे और बी फेस को पहले वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सेम टू सेम कनेक्शन कर दिया, ठीक है। दोस्तों ये जो हमारा reverse contactor है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से जो वायर जाएगी उसका फेज सीक्वेंस चेंज करना है। यहाँ पे हमें केवल दो वायर का फेज सीक्वेंस चेंज करना है, यानी कि दो वायर को हम आपस में इंटरचेंज कर देंगे, ठीक है दोस्तों। तो कैसे करना है देख लीजिए। अभी जो हमारा आर फेज का सप्लाई आ रहा था वो इस टर्मिनल पर आ रहा था, ठीक है। तो, तो जब हमारा कॉन्टेक्टर चालू हुआ तो इसका पावर सप्लाई यहाँ पे आएगी। तो यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके इसको हम बी फेज के साथ कनेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे हमें आर फेज के साथ कनेक्ट नहीं करना है, हम इसको बी फेज के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब जो बीच वाली टर्मिनल है, ठीक है, बीच वाले टर्मिनल पे हम एक वायर को कनेक्ट करके इसको बीच वाले वायर के साथ ही कनेक्ट कर देंगे, यानी कि वाई के साथ ही कनेक्ट कर देंगे। वाई को हम वाई के साथ कनेक्ट कर दिए, ठीक है। अब यहाँ पर हमने केवल एक वायर का इंटरचेंज किया, तो दूसरा वायर हम यहाँ पे बी वाले को चेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके हम आर फेस के साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब यदि हम इस कॉन्टेक्टर के द्वारा मोटर को चालू करते हैं तो हमारा जो मोटर का डायरेक्शन होगा वो reverse होगा, ठीक है। और यदि हम इस कॉन्टेक्टर के द्वारा मोटर को स्टार्ट करते हैं तो हमारा मोटर का डायरेक्शन forward में होगा। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये जो power wiring है वो समझ में आ गया होगा। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम इसका Control Wiring करना सीखेंगे। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक कर दीजिएगा और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।